स्कार दोस्तों, अगर आपको लगता है कि भारत और पाकिस्तान के मैच में भारतिय टीम की जीत होगी, तो इस वीडियो को लाइक कीजिए भारत और पाकिस्तान के बीच 19 सितंबर भुद्वार को एक महामुख बला खेला जाना है इस मैच का दुनिया भर के प्रशन सक काफी बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं भारत और पाकिस्तान दोनों ही टीमें इस मैच के लिए पूरी तरह से तयार हैं और दर्शकों के लिए एक रुमान चक मैच होने की पूरी उमीद है बता दें कि पाकिस्तान के पास शांदार गेंद बाजी हैं और वियर इस बात को हंकॉंग के खिलाफ साबित भी कर चुके हैं पाकिस्तान के पास मुहम्मद आमेर, हसन अली और उस्मान खान जैसे शानदार गेंद बाज हैं जो किसी भी टीम को जल्दी आउट करने की क्रमता रखते हैं वहीं पाकिस्तान के पास बल्ले बाजी में भी फक्कर जम्मान, बाबर आज रमबर शोयब मलिक जैसे शानदार खिलाडी हैं जो अपनी टीम के लिए बड़ा स्कोर कर सकते हैं पाकिस्तान की गेंद बाजी अच्छी हैं तो भारत के पास भी शानदार बल्ले बाज हैं रोहित शर्मा, शिकरदवन और केल राहुल किसी भी गेंद बाजी आक्रमन को तहस नहस करने की क्रमता रखते हैं वहीं भारत के पास चाहल और कुल दीप्त जैसे दो शानदार युवा स्पिनर हैं जो अपनी गेंद बाजी से किसी भी बल्ले बाज को चक्मा दे सकते हैं तेज गेंद बाजी पर भी भारत मजबूत हैं क्यूंकि उसके पास गुम्राह और भुवनेश्वर की जोडी हैं जो पिछले काफी समय से शानदार प्रदर्शन कर रही है बता दे कि भारत और पाकिस्तान की टीम ने इशिया कप के वनडे फॉर्मेट में कुल 11 मैच खेले हैं जिसमें से भारतिय टीम ने 5 मैच जीते हैं और पाकिस्तान की टीम ने भी 5 मैच ही जीते हैं दोनों टीमों के बीच एशिया कप में खेला गया एक मैट बेनती जा रहा था आपको यह भी बता दें कि साल 2016 का एशिया कप टीडट फॉर्मेट में खेला गया था साल 2016 में भी भारत और पाकिस्तान की टीम में आमने सामने थी इस मैच को भारत की टीम ने जीत लिया था मौसम रिपोर्ट बता दें कि यह मैच दुबाई क्रिकेट स्टेडियम में खेला जाएगा भारत और पाकिस्तान के बीच यह मैच 49 डिगरी के तापमान में खेला जाएगा हम डीटी भी 41 पेर सेंट की रहेगी वहीं हवा 24 कि मी प्रति घंटे की रफतार से चलेगी इस मैच में प्रशंसकों के लिए अच्छी खबर यह है कि मैच के दोरान बारिश की कोई संभवना नहीं है पिच रिपोर्ट दुबाई क्रिकेट स्टेडियम की पिच बल्लेबाजी के लिए काफी अच्छी होगी यह विकेट एक फ्लेट विकेट दिख रही है तेज गेंदवाजों को इस विकेट से ज्यादा स्विंग नहीं मिलने वाली है हाला कि जैसे जैसे मैच चलेगा वैसे विकेट स्लो होता जाएगा इसलिए मैच में स्पिन्रों की भूमी का अहम हो सकती है दोनों ही टीमों में कई शांदार बल्लेबाज है इसलिए यहां मुकाबला एक हाइज स्कोरिंग मुकाबला होने की पूरी उमीद है इस फ्लेट फिकेट में जो भी टीम टॉस जीतेगी वै टीम पहले बल्लेबाजी करना चाहेगी और एक बड़ा स्कोर बनाना चाहेगी इस प्रकार हो सकती हैं दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन भारतिय टीम रोहित शर्मा, कप्तान, शिकरदवन, केल राहुल, मनीश पांडे, एमएस दोनी, केदार जादव, हार्दिक पांडया, भुवनेश्वर कुमार, कुल्दी प्यादव, युजवेंद्र चहल, जस्प्रीत बुम्रा, पाकिस्तान टीम फक्खर जम्मान, इमाम उलहक, बाबर आजम, शोयब मलिक, सर्फराज एहमद, कप्तान, आसेप अली, शादाब खान, फहीम अश्रप, हसन अली, मुहम्मद आमेर, उस्मान खान